कथकार मुन्शी प्रेम चंद की जैनती के औसर पर इप्टाद्वारा उनके प्रतिमा पर माल लार पर कर भाववी ने श्रद्धांच्टी दी गई गोर तलब है की उपन्यास और कहानियों के समराट कहे जाने वाले मुन्शी प्रेम चंद का गोरगपूर से गहरानाता रहा उनका बच्पन शेहर की गलियों में भी था लेकिन जब वा नौकरी के दौरान गोरगपूर आए तो शेहर के बेतिहाता इस सिथित निकेतन में पाँच साल रहकर उन्होंने अपनी दो मशहूर कहानिया लिखी थी धनपत्राय मुशी प्रेम चंद सिक्षा बिभाग की नौकरी के दौरान उनका तबादला हुआ तो वह 1916 में गोरगपूर दुबारा आए उन्होंने बेतिहाता इस सिथित मुशी प्रेम चंद पार्क में इस सिथित निकेतन को अपना आश्याना बराया था उसके बाद वह इस निकेतन में तब तक रहें जब तक उन्होंने नौकरी से त्याख पत्र नहीं दे दिया त्याख पत्र देने की वज़ा महात्मा गांदी का वाप प्रभावशाली भाशर था जो उन्होंने 1921 में बालमिया के मैदान में आयोजित एक विशाल जनसभा को संबोधित करते हुए दिया था त्याख पत्र देने के तीन दिन बाद ही वह निकेतन छोड़कर वरार्शी चले गया हैं आपको बता दे कि मुन्शी प्रेमचंद के बच्पन के चारवर्ष गोरगपूर में बीते वह इस शेहर में पहली बार 1892 में अपने पिता मुन्शी अजाइब राय के साथ आए जो डाग विभाग में मुलाजिम थे चारवर्ष के प्रवास के दौरान उन्होंने यहां रावत बाट शाला और मिशन स्कूल से आटवी कक्षा पास की मुन्सी प्रेमचंद ने ईदगाह और नमक का दरोगा जैसी मशूर कहानिया बेतिहाता इसिद निकेतन में रहने के दौरान लिखी थी इदगाह की प्रिस्टभू में उन्हें निकेतन के ठीक पीछे मौजूद हजरत मुबारखा शहीद के दरगा के सामने की इदगाह से मिली थी तो नमक का दरोगा की प्रिस्टभू में राप्ती नदी के घाट से लिया था निकेतन को धरोहर मानते हुए यहां पार्क विक्सित कर दिया गया और उस पार्क को मुन्शी जी का नाम दे दिया गया है निखेतन में मुन्शी प्रेमचंद की पत्नी शिवरानी देवी की ओर से बनवाई गए प्रेमचंद की प्रतिमा उनकी याद के तौर पर मौजूद थी जिसे 2014 में एक ततकालीन अपर आयूप ने पार के गेट पर स्थापित करवा दिया वर्दवान में निकेतन में प्रेमचंद साहित संस्थान की ओर से लाइब्रेरी का संचालन किया जा रहा है इस संबन में गुरगपुर न्यूज से बात करते हुए इप्टा के डॉक्टर मौम्ताज खान ने कहा कर दूंदा ने कर दो में गए अपर जूए जाना ने कहा दो हुए इस है आज परिम चंद जी आज की एक सो एक तालिस व्यानति प्रेमचंद जी की एक सो एक तालिस वी जैनति रहना है प्रेमचंद जी ने इस मकान में लगभग पाच्छे वर्ष बिताए है यहीं पर वो डिप्टी इस्पक्र आफ स्कूल होकर के आये थे और वो यहीं इसी घर में रहते थे बहुत पहले जब वो चार-पांस वर्ष के थे तो अपने पिदा जी के साथ जब उनके पिदा जी का यहां अपांडमिन्ट हुआ था तो उनके साथ आये थे तो गोरफपूर से प्रिंजन जी का एक बड़ा गहरा जुडाव है बश्पना यहां भी था और फिर उसके बाद यहां उन्होंने नौकरी की और यहीं से उनके जीवन में बड़े सारे बदलाव भी आए वो बदलाव एक दिन में नहीं आए क्योंकि उनकी रचनाओं को उनकी कथाओं को उनकी कहानियों को जब हम पढ़ते हैं तो लगता है कि उनके मन में विवस्था के खलाफ सुरू से एक माहौल था और वो बिल्कुल उसके विरोध में साथ खड़े होते थे और प्रजिरोध करते थे वो उसका और उन्होंने एक साहित का जो हधियार अपनाया था उसी के माध्यम से वाधेश उते रहे और आजादी की नड़ाई में गांधी जी के आवाहन पर उन्होंने अपनी नौकरी सखोड़ लिखी बहुत सारी कहानिया इसी अस्थान से उन्होंने लिखी जैसे इदगा उदर है जी इदगा आज मुझूद है इदगा लिखी यहीं से नमक का दरोगा उन्होंने लिखा, दो बैलों की कथा लिखी, ना जाने कितनी कहानिया है जहां कहानियों के पात्र और कहानियों की रचना यहीं से हुई थी, दूसरी एक कहानी है सेवा सदन, यह पुस्तक है, पुरा नोवल है, बन्यास है, जो बहुत चर्चा में आ जत है, जितना बड़ा है, उन्होंने उसमें बहुत अंदर तक जाकर उसको महसूस किया और लिखा, और समाज को एक जिशा और उसकी दशा पर चिंता करने का आवसर भी प्रदानी किया।